कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं अच्छे होंगे। तो आ गया हूं अपने एक्सीलेंस क्लास चैनल की एक नई क्लास के साथ, और आज की क्लास मेरी जो है आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर बेस्ड है। मैंने आपसे कुछ दिन पहले वादा किया था कि जल्द ही मैं आप लोगों के लिए क्वेश्चन आंसर की क्लास लेकर आने वाला हूं, तो उसी वादे के अनुसार आज मैं अपनी क्वेश्चन आंसर की क्लास लेकर आया हूं। और क्वेश्चन आंसर की क्लास में बहुत सारे स्टूडेंट क्वेश्चंस और आंसर, आंसर को याद करने में बहुत दिक्कत का सामना करते हैं। इसलिए बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही इजी मेथड से मैं उन सभी क्वेश्चंस के आंसर दूंगा, तो वीडियो में आखिरी तक बने रहिएगा और एक भी स्टेप स्किप मत कीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन जो होंगे, क्वेश्चन तो जो बुक से होते वही होंगे, लेकिन आंसर कुछ यूनिक होंगे, कुछ हटके होंगे, जो आपको याद करने में बहुत आसान होंगे, जिसके माध्यम से आपको आंसर को बहुत आसानी से रट सकते हैं। तो ज्यादा देर न करते हुए चले चलती अपनी क्लास की तरफ और देखते हैं आज किस क्लास का मैं क्वेश्चन आंसर लेकर आया हूं। तो आज मैं आप लोगों को the fun they had इस लेसन के क्वेश्चन आंसर कराने वाला हूं। The fun they had, जैसा कि मैंने आपको पहले ही पढ़ा रखा है कि the fun they had में टॉमी और मार्गी नाम के दो बच्चे होते हैं जो अपने भविष्य में जो एक किताब पा जाते हैं, उस किताब को देखते हैं तो बहुत अचंभित होते हैं कि ये किताब कैसी है और इसके कैसे प्रयोग किए जाते होंगे पाश्चात्य में, भूतकाल में। तो उस किताब को देखकर जब वो बच्चे अचंभित होते हैं तो उनके दादाजी को अपनी किताबों के बारे में कुछ बताते हैं। और ये लेसन इसी सबसे संबंधित है। जिन्होंने अभी तक वो मेरा वीडियो नहीं देखा है वो जाकर देख सकते हैं, ऊपर आई बटन पे उस वीडियो को मैं लिंक कर दूंगा। और अब मैं, हम लोग चलते हैं इसको, इसके क्वेश्चन आंसर की तरफ। पहला क्वेश्चन जो हमारे सामने निकल के आता है वो आता है कि how old Margie and Tommy. Question निकल के आता है पहला हमारे सामने, how old Margie and Tommy. इसमें पूछ रहा है कि मार्गी और टॉमी कितने वर्ष के थे। आपने अगर लेसन को पढ़ा होगा तो सेकंड पैराग्राफ में जो चौथी लाइन है, इस चौथी लाइन में लिखा है कि she was eleven and had not seen many books and Tommy was, Tommy had he was just thirteen. मतलब कहा गया है कि मार्गी जो थी वो ग्यारह वर्ष की थी और जो टॉमी था वो तेरह वर्ष का था। तो इसमें लिखेंगे कि Margie was, Margie was just eleven years old and Tommy was thirteen year old.
इसमें आप लोग देखिए कि मार्गी जो थी केवल 11 वर्ष की थी और जो टॉमी था वो 13 वर्ष का था। आप लोगों को अगर Question आंसर समझना है तो Question आंसर समझने के लिए तो सबसे पहले आपको लेसन को समझना होगा। अगर लेसन आपने ठीक से हिंदी में समझ लिया तो आपके लिए कोई भी क्वेश्चन बहुत बड़ी बात नहीं रह जाएगी। और अब हम चलते हैं अपने दूसरे क्वेश्चन की तरफ। दूसरा क्वेश्चन जो हमारे सामने आता है कि what did Margie write on her diary. तो पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन निकल के आया कि what did Margie write in her diary. Margie ने अपनी डायरी में क्या लिखा था। तो लेसन जैसे शुरू होता है, जैसे ही लेसन की ओपनिंग होती है, इसमें देखिए पहली लाइन में लिखा हुआ है कि Margie even wrote about it that night in her diary on the page headed 17 May 2157। She wrote, उसने लिखा, today Tommy found a real book. उसने क्या लिखा था? Today Tommy found a real book. Tommy को एक आज वास्तव में एक वास्तविक किताब मिली। तो लिखोगे यहाँ पे कि Margie write, Margie wrote today Tommy found a real book in her diary, in her diary. ये इसका आंसर होगा कि टू, टो, कि उसने क्या लिखा था कि टॉमी को आज एक वास्तव में एक वास्तविक किताब मिली और वो किताब कैसी थी वो आगे लेसन में समझाया गया है। आपने अगर लेसन को नहीं पढ़ा है तो जाके पढ़ सकते हैं कि लेसन क्या है हमारे सामने निकल कर। देखते हैं हम तीसरा क्वेश्चन लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन आता है had Margie ever seen a book before. तो ये क्वेश्चन आप देख लीजिए कि had Margie ever seen the book before. तो आपने अगर लेसन को पूरा पढ़ रखा होगा तो लेसन को पढ़ने में आपको ये बात क्लियर हो गई होगी कि जो मार्गी और टॉमी नाम के जो दो बच्चे थे ये भविष्य के बच्चे थे। और भविष्य के बच्चों को जो उसमें बताया गया है कि भविष्य के बच्चों को पढ़ाया किस प्रकार से जाता था, उनके लिए टेली बुकें होती थी। टेली बुक मतलब जो कंप्यूटर पर चलने वाली किताबें होती हैं जो अपने आप लेटर्स और लाइनें बदलती रहती हैं, वो बुक होती थी। तो जो बुकें उनकी मिलती थी वो टेली बुक्स होती थी और जो टीचर मिलते थे वो उनको मैकेनिकल टीचर मिलते थे। तो ना आज की तरह के उसमें ना टीचर थे और ना ही आज की तरह की किताबें थी। तो क्वेश्चन में पूछ रहा है कि क्या मार्गी ने पहले किताबें देखी थी, तो इसका आंसर हो जाएगा नहीं, मार्गी ने किताबें पहले नहीं देखी थी। तो यहाँ देखिए लिखा है no Margie had not seen the books before, मतलब यहाँ पे देखिए किताबें मार्गी को पहले नहीं देखी थी। क्लियर? तो उम्मीद है कि तीनों लेसन आपको, तीनों क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। तो और मैं कोशिश करता हूं कि क्वेश्चन के जो आंसर हों छोटे छोटे रखे जाएं, जितने छोटे आंसर होंगे उतनी जल्दी आपको याद हो जाएंगे। तो कोशिश प्रयास मेरा ये है कि छोटे छोटे आंसर रखे जाएं और छोटे छोटे आंसरों में आपको उन पूरे क्वेश्चन का आंसर दे दिया जाए। तो बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक जरूर कर दिया कीजिए भाई। वीडियो लाइक करते रहते हैं तो मेरा भी मोटिवेशन बना रहता है, तो वीडियो जरूर लाइक कर दिया कीजिए। और अब हम चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन जो हमारे सामने निकल के आता है कि what things about the books did she find strange. अब उसे किताबों के बारे में क्या विचित्र लगा था, तो क्या विचित्र लगा था, चलिए देखते हैं हम लोग। तो क्या विचित्र लगा था उसे? विचित्र वो लगा था कि जैसे उसके समय में टेली बुकें होती थी, जो वही वही किताबें जो अपने आप लाइनें बदलती थी, अपने आप लेटर बदलती रहती थी, तो ऐसी किताबें उसके सामने आती थी। तो और जो उसके सामने जो किताब आई थी, जो पुस्तक आई थी, जिसे हम लोगों के पास किताबें होती, तो इस किताबों में क्या होता है कि आप पहले पेज के जो लेटर पढ़ते हैं तो दूसरे पेज में पढ़ना शुरू करते हैं, तो पहले पेज में पहले वाले लेटर वैसे के वैसे ही लिखे रहते हैं। लेकिन टेली बुकों में ऐसा नहीं होता, उसमें आपको पन्ने नहीं पलटने, वो लाइनें बदलती रहती उसमें। तो यही चीज़ उसको अजीब लगी थी, क्योंकि उसके समय में किताबें जो थी अपने आप लाइनें बदलती थी, लेकिन हम लोग जो किताबें पढ़ते हैं, ये किताबें जो पुरानी किताबें उसे मिली थी, वो किताबें क्या थी, उनमें पेज पलटने पड़ते थे नई लाइनें पढ़ने के लिए। तो यही चीज़ उसको उस किताब में अजीब लगी थी। तो इसका आंसर कैसे होगा? तो यहाँ देखिए क्या लिखा है, the book which Tommy find, मतलब जो किताब टॉमी को मिली थी, हैड नॉट मूविंग लेटर्स और लाइन, मतलब उसमें चलने फिरने वाले अक्षर या लाइनें नहीं थी। Like telebooks in her age, उन उसकी जो समय के जो किताबें टेलीबुक्स थी उनकी तरह उसमें चलने फिरने वाले लेटर्स या अक्षर नहीं थे, बल्कि उनको किताबों के पन्ने पलटने पड़ते थे अगली लाइन पढ़ने के लिए। This was a strange thing about the books for Margie, मतलब मार्गी के लिए यही चीज सबसे अजीब थी उस किताबों में। तो अब हम चलते हैं, तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। What do you think a telebook, मतलब आप क्या सोचते हैं कि टेलीबुक क्या होती है? तो आपके अनुसार टेलीबुकें क्या होती हैं? जैसे कि टेलीबुक के बारे में अभी तक मैंने जो बताया वो क्या बताया, एक ये इलेक्ट्रॉनिक किताब होती है जिसमें अपने आप लेटर्स और अक्षर चलते रहते हैं, इसमें पेज पलटने की जरूरत नहीं होती, इसमें लेटर और अक्षर अपने आप पलटते रहते हैं, अपने आप बदलते रहते हैं, और यही हमारी टेलीबुक्स होती थी। इसी को हम लोग क्वेश्चन के आंसर में लिख देते हैं। तो आंसर है a telebook is a electronic book which change the letters and lines itself, मतलब वो किताबें जो टेलीबुक जो होती है वो ऐसी किताबें होती है जो लाइनें और लेटर्स अपने आप बदलती है। And you can read it only electronic gadgets, और आप इसे केवल इलेक्ट्रॉनिक गैजेट पे ही पढ़ सकते हैं। इलेक्ट्रॉनिक गैजेट मतलब जैसे मोबाइल पे हुआ, कंप्यूटर पे हुआ, टीवी पे हुआ, इसी के माध्यम से आप इन टेलीबुक्स को पढ़ सकते हैं। तो आप लोगों का हमारे अनुसार जो टेलीबुक होती है वो यही होती है। अब अगला क्वेश्चन जो हमारे पास आता है वो क्या होता है, where was Margie's school, did she have any classmates. Margie का स्कूल कहाँ था और क्या उसका कोई सहपाठी था? अगर आपने लेसन पढ़ा होगा तो आपको अच्छी तरीके से पता है कि मार्गी का स्कूल कहाँ था। मार्गी का स्कूल उसके घर पर ही था, मतलब उसके पास कोई सहपाठी ऐसा नहीं था जो उसके साथ बैठकर पढ़ता हो। उसका इकलौता दोस्त कौन था? टॉमी था। और पढ़ाने वाले कौन थे? एक इलेक्ट्रॉनिक टीचर थे। तो यहाँ पे देखते हैं कि क्वेश्चन का आंसर क्या निकल के आता है।
तो ये आंसर निकला हमारा Margie's school in her house. Margie का स्कूल जो था उसके घर में था and she had no classmate, उसके पास कोई भी सहपाठी नहीं था, मतलब उसका कोई सहपाठी नहीं था, जो वो अकेले ही पढ़ती थी। Only a mechanical teacher taught her, और केवल एक यांत्रिक अध्यापक जो था वही उसको पढ़ाता था। अब अगला क्वेश्चन जो हमारे सामने निकल के आता है वो क्या निकल के आता है, what subject did Margie and Tommy learn. अब देखते हैं कौन कौन से सब्जेक्ट पढ़ते थे। तो आप लोगों ने अगर इस लेसन को पूरा पढ़ा होगा तो इसमें आप लोगों ने देखा होगा कि इसमें आपको बताया गया है कि मार्गी और टॉमी जो थे भूगोल पढ़ते थे, इतिहास पढ़ते थे, अंकगणित पढ़ते थे। एक जगह ये चर्चा की गई है कि सारे विषय पढ़ते थे, तो यहाँ पे बताया जा रहा है कि मार्गी और टॉमी लगभग सारे विषय पढ़ते थे, लेकिन स्पेशली इसमें अगर किसी विषय का विषय की बात की गई है इस लेसन में तो भूगोल की बात की गई, इतिहास की बात की गई है और मैथ की बात की गई। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग इसी क्वेश्चन को इस क्वेश्चन के जवाब में उसी आंसर को लिख देंगे कि टॉमी और मार्गी भूगोल, इतिहास और मैथ पढ़ते थे। तो यहाँ देखिए कि इसका आंसर लिख दिया गया, Tommy and Margie learn geography, history and math. आप इस लेसन में अगर और किसी विषय की चर्चा होती तो वो विषय भी लिखा जाता, लेकिन इस लेसन में केवल तीन ही विषय की चर्चा की गई है, ज्योग्राफी, हिस्ट्री एंड मैथ की। तो उम्मीद है कि ये क्वेश्चंस आपको समझ में आ गए होंगे। तो एक बार आप नोट कर लीजिए और फिर हम लोग इसके आगे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि पेज अब पलटने वाले हैं, तो आगे क्वेश्चन के लिए आपको इन सबको नोट जरूर कर लीजिए। तो अगला क्वेश्चन लेते हैं कि what kind of teachers did Margie and Tommy had have. तो इसमें क्या बताया गया है कि व्हाट काइंड ऑफ टीचर मतलब किस प्रकार के अध्यापक थे। व्हाट काइंड ऑफ टीचर, आपने अगर लेसन को पढ़ा होगा तो आपने अच्छी तरीके जान लिया होगा कि टॉमी और मार्गी के टीचर कैसे थे। टॉमी मार्गी टीचर अभी मैंने कई सारे पिछले इस पेज पे लिखाया है कि टॉमी मार्गी के टीचर जो थे इलेक्ट्रॉनिक टीचर थे, मैकेनिकल टीचर थे। तो यही इसका आंसर होगा कि टॉमी और मार्गी के टीचर जो थे मैकेनिकल थे। तो यहाँ देखिए लिखा है Tommy and Margie had mechanical teachers, यांत्रिक अध्यापक थे, who came to their houses to teach them, जो उनके घर उनको पढ़ाने आते थे। क्लियर? तो अब हम अगला क्वेश्चन लेते हैं। अगला क्वेश्चन हमारे सामने है कि why did Margie's mother send for the county inspector. अब इस क्वेश्चन को अगर आपने पढ़ा है और लेसन अगर आपने पढ़ा है तो क्या था लेसन में? लेसन में यह था कि जब जाग्राफी के क्वेश्चन को, जाग्राफी के जो क्वेश्चन उसके इलेक्ट्रॉनिक टीचर ने जब मार्गी को दिए थे तो मार्गी बार-बार गलत किए जा रही थी और बार-बार गलती के कारण उनकी जो माताजी थी उनको ये लगा कि शायद इसमें कोई दिक्कत है, कोई समस्या है कंप्यूटर स्क्रीन पे या मैकेनिकल टीचर में जो उसमें पढ़ाने आते हैं तो उसमें कोई दिक्कत है, तो इसीलिए उन्होंने उस काउंटी इंस्पेक्टर को बुला भेजा था। तो इसके क्वेश्चन के आंसर को हम लोग लिखते हैं।
तो ये देखिए, ये इसको कोई आंसर है। आंसर थोड़ा सा लंबा हो गया है क्योंकि क्वेश्चन ही ऐसा कुछ था कि जिसमें पूछा गया था कि मार्गी की माँ ने उसे, उसके जो काउंटी इंस्पेक्टर थे उस काउंटी इंस्पेक्टर को या क्षेत्रीय निरीक्षक को क्यों बुलाया था। जब Margie, Margie's mechanical teacher had been giving her work on geography subject, Margie की जो मैकेनिकल यांत्रिक अध्यापक थे वो मार्गी को भूगोल विषय पर काम दे रहे थे। और बट लेकिन Margie had been doing wrong every time, लेकिन मार्गी जो थी बार बार हर बार उसे गलत कर दे रही थी। और ये देखकर मार्गी की माँ ने सोचा, Margie's mother thought that there were any problem, कि कहीं कुछ समस्या है, सो इसलिए ही उन्होंने जो काउंटी इंस्पेक्टर थे उनको बुला भेजा। क्लियर? उम्मीद है क्वेश्चन आपको, क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आ गया होगा। तो अब हम आगे क्वेश्चन पढ़ते हैं, देखते हैं क्या क्वेश्चन आता है। What did he do? Margie के जो काउंटी इंस्पेक्टर थे मार्गी के पास जो आए थे उन्होंने क्या किया था? उन्होंने वे जब आए थे तो उन्होंने क्या किया था? उन्होंने क्या था, मार्गी को एक सेब दिया था और मैकेनिकल जो टीचर थे उसकी समस्या दूर की थी। तो यही इसका आंसर होना होगा और इसी को हम लिख देते हैं। तो यहाँ देखिए आंसर लिखा हुआ है, the county inspector came, county inspector आए and he and he gave an apple to Margie, उन्होंने मार्गी को सेब दिया था। And remove the problem of mechanical teacher, मतलब उस यांत्रिक अध्यापक के अंदर जो समस्या थी जिसके कारण बार बार मार्गी अपने क्वेश्चंस को गलत कर रही थी, उस क्वेश्चन के उस समस्या को उन्होंने दूर किया। अगला क्वेश्चन क्या था कि मार्ग, why was Margie is doing badly in geography, what did the county inspector do to help her. अब उसमें पूछ रहा है कि मार्गी जो थी बार बार भूगोल में खराब प्रदर्शन क्यों कर रही थी और उसकी सहायता के लिए क्षेत्रीय निरीक्षक जो आया था उसने क्या किया था। तो इस लेसन में, इस लेसन को आप पढ़िए और देखिए कि उसमें क्षेत्रीय निरीक्षक ने उस समय मार्गी के जो समस्या थी उसको दूर करने के लिए क्या किया था। तो लेसन में क्या लिखा हुआ है पढ़ के देखिए। क्वेश्चन में यह था कि मार्गी ने, मार्गी जो बार बार ज्योग्राफी में क्यों गलती कर रही थी और जो काउंटी इंस्पेक्टर थे उन्होंने क्या किया था उसके लिए। तो कोई अगर लेसन आपने पढ़ा होगा तो लेसन में साफ साफ लिखा हुआ है कि मार्गी जो, जो मार्गी थी वो ज्योग्राफी में इसलिए गलती कर रही थी कि ज्योग्राफी में जो सब्जेक्ट दिए गए थे, ज्योग्राफी का जो लेवल था वो दस वर्ष से ऊपर का हो गया था। वो अक्सर बताया काउंटी इंस्पेक्टर ने कि ये चीज़ अक्सर हो जाया करती है कि जो लेवल है उसका वो ऊपर चला जाता है, इसलिए बच्चे गलती करने लगते हैं। और काउंटी इंस्पेक्टर ने उसे फिर से दस साल के लेवल पे ला के कर दिया, जैसे दस साल के बच्चे उसमें करने में गलती ना करें। तो आंसर हमारा यही होगा। तो आंसर है हमारे पास the county inspector told, county inspector ने बताया कि that the sector of geography geared up, मतलब गियर्ड अप मतलब ऊपर चला गया था, अप हो गया था। गियर्ड अप ज्योग्राफी का सेक्टर जो था ऊपर चला गया था। And he slowed it up to an average ten year old level, मतलब उसे उन्होंने दस साल के बच्चे के लेवल में फिर से लाके कर दिया, जिससे कि मार्गी को अब क्वेश्चन में जो गलतियां नहीं करेगी। अगला क्वेश्चन क्या है कि what had once happen to Tommy's teacher, Tommy के टीचर को एक बार क्या हुआ था। तो लेसन अगर आपने पढ़ा होगा तो उसमें लिखा है कि टॉमी के टीचर को क्या हुआ था। तो देखिए आप उस लेसन को।
तो इसका आंसर आपको पांचवें पैराग्राफ में आपके मिल जाएगा। पांचवें पैराग्राफ में सीधा लिखा हुआ है जो कि they had once taken Tommy's teacher away for nearby a month because the history sector has had blanked out completely. मतलब उसने बत, वो बता रही है, वो सोच रही है टॉम मार्गी, क्योंकि उसको ये पता था कि ये जो ज्योग्राफी के टीचर हैं, जो मैकेनिकल टीचर, जो काउंटी इंस्पेक्टर हैं, वो मैकेनिकल टीचर को दूर लेके चले जाएंगे, क्योंकि इसीलिए वो बार-बार गलती कर रही थी, क्योंकि उसने देख रखा था कि जो टॉमी के टीचर थे, एक बार उनका पूरा जो हिस्ट्री थी, हिस्ट्री से संबंधित सारे सिलेबस खत्म हो गए थे या ब्लैंक हो गया था। इसके कारण जो मा-, टॉमी के टी-, जो मैकेनिकल टीचर थे उनको काउंटी इंस्पेक्टर एक महीने के लिए दूर रखा था। तो ये चीज़ यहाँ पे लिखनी है कि जो टॉमी के टीचर के साथ क्या हुआ था वो चीज़ यहाँ पे आपको लिखनी है। तो यहाँ देखिए कि इसका आंसर लिखा है कि once Tommy's teacher was taken away for a month by the county inspector. County inspector द्वारा एक बार टॉमी के टीचर को एक महीने के लिए दूर ले जाया गया, क्योंकि its history sector had blank out completely, क्योंकि इसके इतिहास का क्षेत्र पूरी तरह से खाली हो चुका था। मतलब इतिहास के बारे में उसे कोई जानकारी, कोई उसके अंदर कोई सिलेबस बचा ही नहीं था, कोई पाठ ही नहीं बचा था। इसीलिए काउंटी इंस्पेक्टर द्वारा जो उसके मैकेनिकल टीचर को एक महीने के लिए दूर ले जाया जा, ले, ले जाया गया था। अब अगले क्वेश्चन को हम देखते हैं क्या थे, how does Tommy describe the old kind of school. अब इसमें लेसन में पढ़ रखा होगा आपने, तो इसमें देखा होगा कि जो टॉमी था उसने पुराने स्कूलों के बारे में कैसे बात की थी, कैसे चर्चा की थी कि पुराने स्कूल कैसे होते हैं। तो आप उस ले-, उसमें जाके लेसन में एक बार उसे ढूंढिए कि इसका आंसर क्या होगा। तो पुराने स्कूल के बारे में जो टॉमी ने किस प्रकार से बताया था कि पुराने स्कूलों में पहले एक जो मैन टीचर होते थे, मतलब व्यक्ति होते थे टीचर, वही पढ़ाते थे और लोग बच्चे जो थे उनके पास पढ़ने जाते थे, ना कि वो किसी के घर पढ़ाने आते थे। तो यही डिस्क्रिप्शन जो उसने मार्गी को दी थी कि पुराने स्कूल, शताब्दियों पहले पुराने स्कूल ऐसे ही होते थे। तो यही इसका आंसर होगा। तो ये आंसर इसका है कि टॉमी टोल्ड मार्गी, टॉमी ने मार्गी को बताया दैट सेंचुरी से गो, शताब्दियों पहले man teacher taught the student, मतलब व्यक्ति अध्यापक जो थे वो, अ, स्टूडेंट्स को पढ़ाते थे। And all teacher live in a special building, और सारे जो टीचर्स थे वो एक विशेष प्रकार की भवन में रहते थे। And all student went there for study, और सारे स्टूडेंट, सारे स्टूडेंट जो थे उनके पास पढ़ने के लिए जाते थे। क्लियर? तो इन क्वेश्चंस को नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ें और अपने अगले क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं कि देखते हैं कि क्या-क्या क्वेश्चन हमारे सामने निकल कर आते हैं। तो पहले इन्हें आप नोट कर लीजिए, फिर हम आगे बढ़ें।
तो अगला क्वेश्चन हमारे सामने क्या आता है? अगला क्वेश्चन आता है what what information did Margie's grandfather gave her about old sort of books? मतलब पुरानी किताबों के बारे में जो मार्गी के दादाजी ने मार्गी को क्या बताया था। तो आप देखिए कि पहले पैराग्राफ में, लेसन के स्टार्टिंग में ही पहले पैराग्राफ में ये चीज़ बताई गई है कि मार्गी के दादाजी ने मार्गी को उसकी उन किताबों के बारे में क्या बताया था। यहाँ पे देखिए कि आप क्या बताया गया था, उसमें बताया गया था कि जो उसके दादाजी ने बताया था कि जब वे बच्चे थे तब उनके दादाजी ने, नहीं मार्गी के दादाजी के दादाजी ने उन्हें बताया था कि जब पुराने ज़माने में जो किताबें होती थी वो पेपर पे, मतलब कागजों पे प्रिंट की जाती थी और वे उन्हीं किताबों से पढ़ते थे। तो यही इसका आंसर होगा। तो इसका आंसर हुआ कि Margie's grandfather once said that when he was a little boy, जब वो छोटे बच्चे थे तो his grandfather told him, उसके उनके दादाजी ने बताया था कि एक समय ऐसा भी था जब किताबें और कहानियां कागजों पे छपा करती थी। तो यही इंफॉर्मेशन उसमें निकल कर आई थी। तो स्टूडेंट्स, इसी के साथ आज का वीडियो हम खत्म करते हैं और उम्मीद करते हैं कि जितने भी क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं, जितने भी क्वेश्चन आपको लिखाए हैं, वो बहुत ही आसान भाषा में लिखाए हैं, वो क्वेश्चन आपको समझ में आ गए होंगे। तो ऐसे ही आसान क्वेश्चन आपको हमेशा मिलते रहेंगे यहाँ पर, और इसके लिए आपको मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके रखना होगा, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन ऑन कर देना होगा, जिससे मेरा जो भी वीडियो आएगा वो आप तक सबसे पहले पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा। और साथ ही साथ एक बात और आपसे बताना चाहता हूँ कि यदि इसके अतिरिक्त आपकी किताब में कोई और क्वेश्चन है तो उनको मेरे कमेंट बॉक्स में लिखिए और निश्चित ही मैं उन सभी सारे क्वेश्चन का आंसर एक साथ करके एक वीडियो बना दूंगा जिसमें मैं आपको सारे क्वेश्चन का आंसर दे दूंगा। और यदि आपको कोई कुछ क्वेश्चन समझ में नहीं आता, कोई आंसर समझ में नहीं आता है, तो आप इसको मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको उन कमेंट्स का में मैं आपकी उन क्वेरी का जवाब निश्चित रूप से दूंगा। और अभी तक यदि मेरे इस लेसन जो इसका पढ़ाया हुआ था उस लेसन को अभी नहीं देखा है तो ऊपर आई बटन पे लिंक है, उस लेसन को वहां से जाके देख सकते हैं कि उस लेसन में क्या-क्या डिस्क्रिप्शन मैंने दिया था, पूरा लेसन मैंने बहुत डिटेल में समझाया था, तो आप उस लेसन को जाकर वहां से समझ सकते हैं। अगर आप कोई दिक्कत आती है आपके सामने तो मुझे कमेंट कीजिए, और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लीजिए। और तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में। Till then stay tuned with our channel, keep watching, keep learning, take care, thank you and bye.